जुशान्त सिंग राजपूत एक फेमस इंडिन एक्टर जो 1986 में बॉन्ड हुए उनकी उमर 34 कंप्लीट करके 35 में रन कर रहे थे जनवरी में और वो आज के दिन ही पास्ट अवे तो अब इनके हैथ हम बेसिकली पढ़ेंगे और सीधे चलते इनके हाथ पे और बस दो ही भी इन extend कहुंतर है जो दिल के रहे हैं दिल की रहे हैं कि दुमाग की रेका पे यह थोड़ा सा नॉमल नहीं है कि यह चीज नॉर्मल हाथों पे कम पाई जाती है दूसरी चीज है कि व्यक्ति का दिमाग की रेखा और पैसे की रेखा का जो इंटरसेक्शन है बाएं हाथ में बाएं हाथ में कहीं न कहीं वो ब्रोकन पाया गया है तो अब हम चलते हैं इनकी इन सब रेखाओं को डिस्क्रा कि जो दिल की रेखा है यह दिल की रेखा है यह इसकी नैचुल जगे नहीं है कि वो दिमाग की रेखा को आके चुए यह दिमाग की रेखा इस जगे पर आके इसको चूना नहीं होता है लेकिन यहां पर इनके हाथ पर यह चीज दिखाई देती है अब इस इस रेखा का मतल क्या है इस रिखा का मतलब यह है कि जो व्यक्ति होएगा वो ऐसे लोगों पर विश्वाश कर लेगा जो विश्वाश करने योगे नहीं है इसका मतलब यह है कि व्यक्ति किसी को पैसे दे सकता है या विक्ति को पैसे देने के अलावा अपना टाइम एफर्ट एनरजी दे सकत है ऐसे लोगों पर जो उसके योगे नहीं है तो उसको जो रिलेशन्शिप में उसको जितना अच्छा आना चाहिए वो चीज उसे रिलेशन्शिप में अच्छे रिलेशन्शिप हो सकते हैं नहीं मिल पाते हैं यह इनका दाइनाहत बताता है और जो अच्छे भी लोगों हो स करेंगे और विश्वाश करने लोगे जो विक्ति नहीं होंगे उन पर विश्वाश करेंगे अब नैचुल जगे में आपको बतायता हूं कि कहां पे दिल की रेखा जाके एंड होती है ना कहीं न कहीं शनी के नीचे आके रुख जाएगी या फिर हो सकता है यह इस तरह से नह पर रहता है तो हम इसको अच्छा कहते हैं मतलब कि दिल की रेखा का ऊपर कितब जुकाव रहने का मतलब है कि कुछ ना कुछ पॉजिटिव होना रिलेशन्शिप के मामले में और जहां पर यह उल्टी डिरेक्शन में चली जाती है बेस आफ दी पाम की तरफ डिरेक्शन म मुग करती है तो उसको हम नेगेटिव साइन मान के चलते हैं तो एक तो यह वजह हो सकती है जो उन्होंने एक्स्ट्रीम स्टेप उठाया में रिलेशन्शिप अब आते हैं व्यक्ति की बाया हाथ में आप यह कह सकते हैं कि आदमी लोगों का हम बैसिकली दाइना हाथ हमें देनी चाहिए एक चीज मैं जो बताना भूल गया था वह यह है कि यह शनी के परवत के नीचे ही आके यह व्यक्ति की दिल की रेखा आके एंड हो रही है दिमाग की रेखा पर अब शनी किस चीज़ को रिपेजेंट करेगा शनी बेसिकली रिपेजेंट करेगा चीज़ें वही हो जाती है जो मैंने अभी बताई है कि मनी का मैनेज्मेंट बुरा हो जाना या फिर रिस्फॉंसब्ल इर्रिस्फॉंसब्ल हो जाना या फिर अन्वाइस डेसिजिजन हो जाना और शनी क्योंकि आप यह देखिए कि जो सबसे स्लो मॉविंग प्लैनेट है इसको हम आइसोलेशन को भी कहते हैं इसको आइसोलेशन से कोर्रेलेट करते हैं और इसको हम डिप्रेशन से भी कोर्रेलेट कर सकते हैं नेसेसरी नहीं है लेकिन इसको कोर्रेलेट कर सकते हैं सो एक यह भी चीज़ दिखाई देती है अब हम आते हैं व्यक्ति की बाएं हाथ पर और दिल की रिखाहे हैं Chevy एकदम सीधे यहां पर तो आके नहीं मिली शनी के। नीचे तो नहीं आके मिलती हैं लिकिन कहीं ना कहीं थोड़ ad copper करती है। और वह आगे जाके Jupiter कि फिंगर के नीचे आखे जोइंड करती तो मिनिंग वही सेम रहेगा कि ऐसे लोगों को कि यह 20 कि दिमाग की रेखा है ये तो इक नॉमल बैक्ति़ कीं लेकिन इनके हाथ में क्या हुआ है कि दिमाग की रellow करेंघ कि यहां पे शली के नीचे आके ब्रेक हो गई है और एक नई रेखा यहां से शुरुवात है और शनी थेक्तिम्छ के दी हैं कि वह डिप्रेशं मनी मैनेजमेंट लगाइस होती है ऐसा महसूस करना कि कोई चीज़ मुव करी नहीं रही है तो सब जो चीज़ें होती है वो शनी की इसो बहुत ही पेशेंस शही है वेक्ति को तभी वेक्ति पेशेंस के साथ बहार निकल सकता है प्रॉब्म से अब ब्रेक का मतलब मैं जैसे कि इनके हाथ पे अगर मुझे नहीं मालूम होता तो मैं यहीं कहता बस एक नॉमल वे में कहता कि व्यक्ति का एक नई सोच पैदा हो जाना ब्रेक अगर शनी के नीचे भी पारता तो है मैं इतना कोंडिसी नहीं बता पाता सच्चा ही एक दिश्थ क्वी नहीं बता क्योंकि कई ब्ड़े-बड़े लोग हैं जिन की जिनकी दिमाग की रेखा यहां पर आके ब्रेक दिखाई दे रही है जैसे अमर सिंग के भी हाथ पर है एक दो और बड़े फेमस पॉलिटीशन है अकिलेश यादव के भी हाथ में तो ऐसा नहीं है कि उनके हाथ पर इस सेम चीज रिप्रेजेंट होएगी लेकिन कहीं ना कहीं उस समय यह जो जो समय मैं आपक इस पहुत इंपॉर्टन बन जाती है क्योंकि यहीं कि आसपास विक्ति का ब्रेक दिखाई देर थरीफोर थरीफाइब के आसपास और यह ब्रेक का मतलब होता है कि नहीं सोच पैदा होना और ब्रेक का मतलब यह भी होएगा कि वह पीरिड व्यक्तिका डिप्रेसिशन में sonaten करना या पिर एक नई सोच लेके पैदा होना और यह कि सब कई सारी चीजें व्यक्तिका में लग सकती है अब आप देखिए अब तो हो गया है और एवेंट के बाद में यह विडियो बनाना तो लोग यह कहेंगे कि यह विडियो तो पहले बनाना चाहिए था ता सच्छा ही है कि हमें नहीं मालूम देखूंगा तो मैं यह नहीं कहाँगा लेकिन है कि वह पीरेड समय व्यक्ति के लिए ट्रबल सम निकलना चाहिए था मतागी यह जो समय है जहां पर दिमाग की रिखा का जो ब्रेक होता है वो ट्रॉबल सम वेक्ति का निकल सकता था अब लास्ट लिए वस मैं की जीड़ का just आपक्रपक्र के हाथ में देखा जाता है वह यह शुक्र का सभानी की अच्छा और के सब्सक्रों किशलेट को हर अंट कर्ट किया जा सकता है ने ब्यूदिक्ति में ally का होता है तो मैं इस रूप में बैसिकली कह रहा हूं कि यह तो इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एक्टर के आथ पर तो यह तो अच्छा गद्दा दिखाई दे रहा है तो यह कॉलिटी उन इन में अच्छी तरह से थी लेकिन कई बार जब यह इसका मतलब यह भी होता है कि व्यक्ति कई लोगों को एक्टरेक्ट करेगा जैसे थोड़ी उपर की तरफ होती तो हम इसको नॉर्मली कहते हैं नॉमल लोगों के हाथ पर वहीं पर पाई जाती है रिपीट में लास्ट एंड करने से पहले मैं यह रिपीट करूंगा मैं इस हाथ पर यह जो ड्रास्टिक स्टेप उठाया है और जरूरी निया कि मैं एक्जैक् को अपना हाथ दिखाने के जुरूरत नहीं है किसी भी एस्टो लॉजर या आमस से क्योंकि आपको पहले से मालूम है कि आपका भविश्या क्या है प्रेजेंट इस रिजर्ट और पास हाव विल भी मैं फ्यूचर फ्यूचर डिपेंज अपन वाट की और दूइं कि सत्संग हो संतों का साथ हो तो हो सकता है हम और संत्त में बढ़ी हर एक इस नहीं होता है मताद की संत्ट जो अच्छे हैं उनके उनका साथ हो तो हम इन प्राब्म से भी इपक्रेड नहीं होंगे बस इतना ही धन्यवाद आपने इसको इस वीडियो को वाच किया आपको प